तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। यह वीडियो आने में थोड़ा सा देर हुई बट काफी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आप देखेंगे क्लास टेंथ के साइंस का सब्जेक्टिव का निचोड़, और ये वो निचोड़ है कि दो नंबर का जो प्रश्न आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से जो चार चार नंबर चार चार प्रश्न पूछा जाता है, यानी फिजिक्स में चार, केमिस्ट्री में चार और बायोलॉजी में चार, यानी टोटल बारह प्रश्न पूछे जाते हैं दो दो नंबर के, यानी चौबीस नंबर का, वो इसी वीडियो से प्रश्न देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा प्रश्न है जो काफी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। So let's go to start. तो यहां से शुरू होता है आपका पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है, इसका मतलब कि हीरा का अपवर्तनांक अधिक है, इसलिए हीरा प्रकाशतः सघन माध्यम है। सघन माध्यम मतलब यानी कि वो माध्यम है जिसमें सघनता ज़्यादा है, यानी उसका घनत्व ज़्यादा है, इसलिए हीरा में प्रकाश का वेग बहुत कम हो जाता है। ठीक है, यानी प्रकाश का जो चाल होता है ना, वो हीरे में क्यों कम हो जाता है? क्योंकि उसका अपवर्तनांक अधिक है, उसका सघनता अधिक है। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, पानी में रखा सिक्का उठा हुआ दिखता है क्यों? या तीसरा प्रश्न है, पानी में रखा पेंसिल मुड़ा एवं छोटा प्रतीत होता है क्यों? देखिए दोनों प्रश्न पर गौर कीजिएगा और दोनों प्रश्न में से कोई एक भी आ जाए तो उत्तर सिर्फ वही लिखिएगा जो मैं यहाँ पर तैयार किया हूँ। देखिए इसका उत्तर होगा, देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसका उत्तर होगा जब पेंसिल को, या पेंसिल के जगह पर सिक्का बोल दीजिए, जब पेंसिल को तिरछा डुबो कर रखा जाए तो पेंसिल के अग्रभाग से निकलने वाली प्रकाश की किरणें अभिलंब से दूर भाग जाती है। क्यों भाग जाती है? क्योंकि प्रकाश की किरणें पानी से हवा, पानी क्या है? सघन माध्यम है, और हवा क्या है? विरल। ठीक है ना, तो सघन से विरल में प्रवेश करती है, और जब प्रकाश की किरणें सघन से विरल में प्रवेश करती है ना, तो अभिलंब से दूर भाग जाती है। इसी कारण पानी में डूबी हुई पेंसिल मुड़ा एवं छोटा दिखाई पड़ता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, स्नेल के नियम को लिखिए। तो उत्तर आप लिखेंगे, स्नेल के नियम निम्नलिखित है। क्या? तो देखिए, किन्हीं दो माध्यमों और प्रकाश के किसी वर्ण के, वर्ण माने रंग के लिए आपतन कोण की ज्या और परावर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है। यानी आपतन कोण की ज्या और परावर्तन कोण की ज्या का एक अनुपात को हम लोग स्नेल का नियम कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया है sine I upon sine R. Sine I मतलब इंसिडेंट रे और साइन आर मतलब रिफ्लेक्टेड रे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब जो यहाँ अगला प्रश्न देखेंगे ना, वो है अगला प्रश्न, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषताओं का उल्लेख करें। देखिए समतल दर्पण में जो भी प्रतिबिंब बनता है उसकी विशेषता को बताना है। ठीक है ना, तो देखिए यहाँ पर हम विशेषता को निम्नलिखित तरीके से दर्शाए हैं। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब की विशेषता निम्नलिखित है। तो विशेषता नंबर वन, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है ना। तो देखिए क्या है कि प्रतिबिंब जो है ना वो दर्पण के पीछे बनता है, ये विशेषता नंबर वन है। और विशेषता नंबर दो, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। कैसे? तो देखिए मान लीजिए किसी दर्पण के सामने आप खड़े होते हैं तो इसमें भी जो आपका प्रतिबिंब बनता है ना उसी के बराबर बनता है। ऐसा नहीं है कि इस जो आप मान लेते हैं कि इसका दो फीट है तो इधर आपका एक फीट बना, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। अब यहाँ अगला विशेषता है, विशेषता ग, प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधा बनता है। बिल्कुल बात सही है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि मान लेते हैं कि ये दर्पण है, ठीक है ना, और यहाँ ये वस्तु रखे गए हैं, मान लेते हैं आप ही हैं यहाँ पर, ठीक है ना, और आपका ये सर है और ये आपका पैर है, तो ऐसा नहीं है कि जो दर्पण में प्रतिबिंब बनेगा वो सर नीचे कर देगा और पैर ऊपर कर देगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। इसलिए प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधा ही बनता है, ठीक है ना। और विशेषता नंबर घ, ठीक है ना, प्रतिबिंब आभासी होता है, अर्थात इसे पर्दे पर उतारा जा सकता है, ठीक है ना। इसमें जो भी प्रतिबिंब बनता है ना इसको हम लोग आभास करते हैं। और विशेषता अंगा में हम देखेंगे प्रतिबिंब पार्श्विक रूप से उल्टा होता है, इस पर भी थोड़ा सा गौर कीजिएगा, ठीक है ना। इसमें क्या है कि जब किसी दर्पण के सामने अगर आप खड़े होते हैं ना, ठीक है ना, तो आपका जो ये दायां हाथ है और ये जो बायां हाथ है, ठीक है ना, तो ये क्या होता है ना कि जब आप खड़े होते हैं तो आप जब दायां हाथ को उठाते हैं तो ऐसा मालूम होता है दर्पण में जब आप अपने आप को देखते हैं तो ऐसा मालूम होता है कि शायद मैं अपना बायां हाथ उठाता हूँ, यानी कि आप अपने आप को अपने प्रतिबिंब पर आभास करते हैं कि शायद मैं दायां उठाया हूँ, दायां उठाया हूँ, लेकिन शायद मैं उसमें लग रहा है कि मैं बायां उठाया हूँ, बट इसी को कहते हैं हम लोग कि जो दर्पण में प्रतिबिंब बनता है ना वो पार्श्विक रूप से उल्टा बनता है, ठीक है ना। और अगला जो है ना विशेषता वो है कि प्रतिबिंब दर्पण के उतना पीछे बनता है जितना वस्तु दर्पण के आगे रहता है। कैसे? तो देखिए इसको समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ ये दर्पण है और इसके सामने वस्तु को रखे हैं, तो जितना दूरी पर इस दर्पण से रखे हैं, जैसे मान लीजिए 20 सेमी की दूरी पर रखे हैं, तो जो प्रतिबिंब भी बनेगा वो 20 सीएम के ही दूरी पर आभासी प्रतिबिंब बनेगा। अब क्या है कि जैसे ही ये थोड़ा सा और दूरी पर वस्तु को ले जाएंगे तो ये उतना ही दूरी पर पीछे इधर जाते हुए महसूस होगा, लेकिन जैसे ही फिर इसको आगे लेकर के आएंगे यानी कि दर्पण के करीब, वो उतना ही फिर आगे आने की को मतलब आगे आएगा और वो आपको लगेगा कि ये हम जिस तरीके से आगे बढ़े उधर से भी हमारा प्रतिबिंब आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये है विशेषता। तो प्रश्न संख्या छः देखेंगे, एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या चौबीस सेमी है, इस दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी? तो ये फार्मूला पर बनता है, इसको सॉल्यूशन बेस्ड क्वेश्चन है, तो देख लीजिए यहाँ पर एफ बराबर होता है आर बाई टू टू, ठीक है ना। तो एफ एफ बराबर आर बाई टू, तो आर का मान क्या है, यहाँ पर आर का मान दिया है चौबीस सी एम, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ बराबर, यहाँ पर एफ बराबर यहाँ चौबीस लिख देंगे और अपॉन टू, और दो को चौबीस में भाग देंगे तो बारह आएगा, इसलिए एफ बराबर आपका हो जाएगा बारह, ठीक है ना। इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी फोकस दूरी बारह होगा, ठीक है ना। यहाँ पर फोकस दूरी बारह हो जाएगा सॉल्व करने के बाद। तो सॉल्व उसी तरीके से कीजिएगा जैसे मैंने किया। प्रश्न संख्या सात देखेंगे कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ठीक है ना। तो तारे तो अपवर वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण तो टिमटिमाते हैं, बट इसको डिफिनेशन के तौर पर कुछ इस तरीके से लिखिएगा कि तारे वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं, तारों से निकलने वाली किरणें वायु माध्यम से चलकर हमारे पास पहुंचती है। विभिन्न सतहों पर वायु के घनत्व भिन्न भिन्न है, अतः प्रकाश की किरण को माध्यम से विभिन्न घनत्वों से गुजरने में अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते नजर आते हैं। देखिए, जब वायुमंडल में जो कण होते हैं ना, उनकी घनत्व भिन्न भिन्न होते हैं, और उस दौरान जब प्रकाश की किरणें उस पर पड़ती हैं ना, तो भिन्न भिन्न होने के कारण कुछ अपवर्तन दिखाई देते हैं, ठीक है ना, यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होती है, जहाँ से हमें क्या होता है, ऐसा मालूम होता है कि तारे टिमटिमा रहे हैं, ठीक है ना। अब सॉरी, अब यहाँ पर आगे देखेंगे, आगे देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ओम के नियम क्या है। तो ओम के नियम के अनुसार यदि ताप आदि भौतिक अवस्थाएं नियत रखी जाए तो किसी प्रतिरोधक के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर उसे प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। तो ये आप इसका उत्तर लिख लेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, प्रकाश के परावर्तन के नियम को लिखें। तो प्रकाश के परावर्तन को नियम लिखने के लिए आपको पहले दिमाग में एक फिगर बनाना होगा, जैसे कि एक चिकना सतह ले लीजिए जो परावर्तक सतह का एक अच्छा स्रोत हो, और आने वाली प्रकाश की किरणों को इस पर से गुजारने की कोशिश कीजिए। ये आने वाली प्रकाश की किरणें हैं और आकर के इस सतह पर टकराती है और टकरा करके फिर वापस उसी दिशा में लौट जाती है। तो आने वाली प्रकाश की किरणों को हम क्या कहते हैं, आपतित किरण कहते हैं। लेकिन जाने वाली प्रकाश की किरणों को परावर्तित किरण कहते हैं। लेकिन जिस बिंदु पर ये प्रकाश की किरणें पड़ती हैं ना, इसको हम आपतन बिंदु कहते हैं। और आने वाली आपतित किरण और जाने वाली परावर्तित किरण के बीच एक हम अभिलंब डालते हैं, जिसको आपतन बिंदु पर अभिलंब कहते हैं। अब जरा गौर कीजिए कि अगर हमको पहली लाइन में लिखना होगा, परावर्तन के दो नियम होते हैं, जिसमें पहले नियम में अगर लिखना होगा तो हम लिख सकते हैं कि आने वाली आपतित किरण और जाने वाली परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब, ये तीनों एक ही तल में होते हैं, ये तीनों एक ही तल में होते हैं, यानी एक ही माध्यम में है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आपको इधर कहीं दिखाई दे, नहीं, बिल्कुल एक ही तल में होते हैं, ठीक है ना। तो ये आप लिख सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि मैं लिखा हूँ, रूल नंबर वन कि आपतित किरण, परावर्तित किरण एवं आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। और दूसरा क्या, यहाँ पर गौर कीजिएगा, देखिए आने वाली जो आपतित किरण होती है और जाने वाली परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर जो अभिलंब होता है ना, तो जितना एंगल से आपतित किरण आती है उतना ही एंगल से परावर्तित किरण भी मुड़ जाती है, ठीक है ना। तो होता क्या है ना कि अगर मान लीजिए थर्टी डिग्री एंगल से आ रही है तो थर्टी डिग्री एंगल से ही क्या होगी, थर्टी डिग्री एंगल से ही वो वापस लौट जाती है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि कोण आई बराबर कोण आर होता है, यानी कि आपतन कोण होता है बराबर परावर्तन के, अर्थात हम कह सकते हैं कि कोण आई बराबर यानी इंसिडेंट रे बराबर रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है ना, आर से रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से आप क्या समझते हैं? फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम के अनुसार अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को इस प्रकार फैलाएं कि वे परस्पर समकोण बन जाए और तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, मध्यमा धारा की दिशा एवं अंगूठा बल की दिशा बताएं। नोट, अब देखिए नोट मैं क्यों लिखा हूँ, भले ही इसका उत्तर मैंने डिफिनेशन के तौर पर तैयार कर दिया है, बट इसका नोटेशन लिखने का सिर्फ और सिर्फ एक ही मतलब है कि आप समझ जाएं कि जो फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम है इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि हम जान सकें, ठीक है ना, कि बल की दिशा कहाँ होगी, माने बल की दिशा ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम को, जैसे कि मैंने यहाँ पर नोट पर लिखा है कि बल की दिशा ज्ञात करने हेतु फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम को तो समझ गए, अब दिया है कि फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम को समझाइए। देखिए फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम हो, दाएं हस्त नियम हो, ठीक है ना, या फिर मैक्सवेल हो, ये सबसे एक प्रश्न देखने को आपको जरूर मिलेगा, ठीक है ना। इसलिए इस क्वेश्चन को एकदम बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिएगा। फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम को समझाना है तो फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम को क्यों ज़रूरत पड़ी, धारा की दिशा जानने के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा कि धारा की दिशा जानने के लिए फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। अब कैसे, तो देखिए उसी तरीके से करना है, ठीक है ना, जैसे कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम थे, ठीक है ना, उसी तरीके से दाएं हस्त नियम को, ठीक है ना, तर्जनी अंगूठा मध्यमा को इस तरीके से फैलाएं कि बिल्कुल एक दूसरे के समकोणिक हो जाए। और जो तर्जनी है ना वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताता है और अंगूठा जो है ना बल की दिशा बताता है और मध्यमा क्या है, धारा की दिशा बताता है। तो ये हो जाएगा आपका उत्तर, ठीक है ना। अब अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है बारह नंबर, मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम को समझाएं। तो इसका उत्तर हो जाएगा मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियमानुसार यदि धारावाही चालक तार दाएं हाथ की मुट्ठी में इस प्रकार पकड़ा जाए कि अंगूठा धारा की दिशा और हाथ की अन्य सभी उंगलियां चुंबकीय क्षेत्र की दिशा व्यक्त करें। यानी मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से हमें क्या मालूम चलता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, अर्थात चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए हमें मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम को अपनाना पड़ता है। अब आगे प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का आणविक सूत्र एवं इसका उपयोग बताएं। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो आणविक सूत्र होता है ना, वो कैल्शियम सल्फेट का whole twice into H two होता है, या फिर आप इसे कहते हैं C A two H two O nine H two भी होता है, ठीक है ना। और इस देखिए ये ऑप्शन में भी पूछ सकता है आपको, मतलब वैकल्पिक प्रश्नों में भी ये पूछ सकता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का आणविक सूत्र क्या होता है। तो इससे आपका कंसेप्ट जब क्लियर हुआ रहेगा यहीं से, तो आप ऑब्जेक्टिव भी बना सकते हैं, ठीक है ना। और इसका उपयोग पूछ रहा है कि इसका उपयोग क्या है, तो मूर्तियों को मूर्तियों को सांचे एवं हड्डियों का प्लास्टर करने में होता है। देखिए जब एक्सीडेंट होता है ना, तो बहुत सारे लोगों का क्या होता है ना कि एक्सीडेंटल केस में उनकी हड्डियाँ में फ्रैक्चर हो जाती है, जिस कारण वो डॉक्टर के पास जाता है ना, तो वो प्लास्टर करने का कार्य जो है ना करता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, आयनिक यौगिकों का गलनांक ऊंच होता है क्यों? तो इसका उत्तर होगा आयनिक यौगिकों में मजबूत स्थिर वैद्युत आकर्षण बल कार्य करती है और इसे तोड़ने में पर्याप्त ऊष्मा ऊर्जा की आवश्यकता होती है, अतः इसका गलनांक ऊंच होते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रख लीजिएगा। ये प्रश्न बिल्कुल आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, धोने का सोडा एवं बेकिंग सोडा की एक एक प्रमुख उपयोग लिखिए। तो देखिए धोने का जो सोडा होता है ना, ये कपड़ा धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बट बेकिंग सोडा का उपयोग जो है ना अम्लीयता को कम करने के लिए किया जाता है। अब आगे देखते हैं। देखिए ये जो प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, ये तो इतना इंपॉर्टेंट है कि मैंने भले ही नाम बदल कर आ जाए, बट इसमें से इस तरह का प्रश्न देखने को आपको मिलेगा ही मिलेगा। निम्न यौगिकों की संरचनाएं चित्रित कीजिए। यहाँ पर दिया हुआ है क्लोरोप्रोपेन और प्रोपेनोइक अम्ल, तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा। देखिए अगर कार्बन की संख्या एक है तो मेथ पढ़ा जाता है, कार्बन की संख्या दो है तो एथ पढ़ा जाता है, और कार्बन की संख्या तीन है, ठीक है ना, तो मेथ एथ प्रोप पढ़ा जाता है, ठीक है ना। तो ये आप याद कर लीजिएगा, meth eth prop but pent hex, ये सब याद कर लीजिएगा। और उसके साथ अनुलग्न लगने वाला जो होता है ना वो है क्लोरीन। तो क्या है ना कि क्लोरीन है तो पहले हम लोग उसको क्लोरीन को पढ़ते हैं क्लोरो, और उसके बाद से अगर तीन कार्बन है तो हम लोग प्रोप पढ़ते हैं, तो प्रोप का प्रोनाउंसिएशन हो जाएगा प्रोपेन, यानी क्लोरो प्रोपेन का हो जाएगा तीन कार्बन और एक क्लोरीन, ठीक है। और यहाँ पर है ख नंबर में दिया है प्रो प्रोपेनोइक अम्ल, तो उसमें OH आता है, ठीक है ना, तो तीन कार्बन हो जाएंगे और कुछ इस तरीके से संरचना होगी, आप इसको ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या है, उदाहरण के साथ लिखिए। तो देखिए ऊष्माक्षेपी क्या होता है, तो ऊष्माक्षेपी में क्या होता है कि ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें ऊष्मा निकलती है तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है।
ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मीथेन गैस है और ऑक्सीजन गैस है, इन दोनों के बीच अभिक्रिया हो रही है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल और प्लस ऊर्जा निकल रही है, ठीक है ना। तो जिसमें ऊर्जा का उत्पादन होती है उसे हम कहते हैं ऊष्माक्षेपी, और जिसमें ऊर्जा का अवशोषण होता है उसमें हम कहते हैं ऊष्माशोषी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा कि अब क्या है, जब इसका लिखना है कि ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऊष्मा का अवशोषण होता है उसको हम कहते हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया। अब इसका उदाहरण अगर देना है तो हम दे सकते हैं, जैसे हाइड्रोजन का जलना या फिर B A O S two into ten H two plus two N H four, ठीक है ना, और एस सी एन। तो यहाँ पर जब आ, ये टूटेगा तो क्या होगा, बी ए एस सी एन, ठीक है ना, एक्वस में plus two N H three aqueous में प्लस टेन एच टू हो जाएगा, ठीक है। अब हाइड्रोजन का जलना ही इसका एक उदाहरण दे सकते हैं। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए, ठीक है ना। एच टू एस दिया रहेगा, एफ टू दिया रहेगा, इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है ना। हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है वो चीज़ें आप लिख दीजिए, और उसको ज़रूरत कितना है, ठीक है ना, वो चीज़ें लिख दीजिए। उसके बाद एक दूसरे के साथ, ठीक है ना, देखिए कि उसका माने अष्टक पूरा हो रहा है कि नहीं, अगर नहीं हो रहा है तो एक दूसरे के साथ जब आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में सजाने की कोशिश कीजिएगा तो उसका अष्टक पूरा हो जाता है। जैसे हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती है, जबकि सल्फर को क्या है, दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती है। तो दो हाइड्रोजन यहाँ पर है और सल्फर को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो इसलिए इस तरीके से ये ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनकर तैयार है, ठीक है ना। तो इसको गौर कर लीजिएगा। यहाँ पर उसी तरीके से फ्लोरीन का भी दिया हुआ है, दो फ्लोरीन आपस में सहसंयोजी बंध बना करके अपने अष्टक को पूरा किया है। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या उन्नीस, वियोजन अभिक्रिया क्या है, ठीक है ना। वियोजन अभिक्रिया क्या है, तो ये दिमाग में रख लेना कि जब एक बहुत बड़ा यौगिक टूट करके दो या दो से अधिक भागों में विभक्त हो जाता है तो विभक्त होने की यह घटना वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। जैसे कि जब एक बड़ा यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक पदार्थों का निर्माण कर दें तो यह अभिक्रिया वियोजन अभिक्रिया। अब जरूरी नहीं है कि मैं C S C O three calcium carbonate का दिया हूँ तो आप कैल्शियम कार्बोनेट का ही देंगे, ऐसा कुछ नहीं। किसी भी बड़ा यौगिक को तोड़ करके दो अलग भागों में दिखा दीजिए और कहिए कि यही है वियोजन अभिक्रिया, जैसे कि सी ए ओ और प्लस सी ओ टू में बढ़ गया है। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है बीस, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। देखिए आपको क्या है कि इसमें दिया रहेगा, ठीक है ना, यहाँ पर दिया हुआ रहेगा, यहाँ पर जिंक और सिल्वर नाइट्रेट लिखा रहेगा हिंदी में, और उसको आप क्या करेंगे, आप अपने केमिकल इक्वेशन में लिखेंगे, ठीक है ना। तो जिंक नाइट्रेट और सिल्वर बन रहा है तो आप जिंक का जेड एन लिखेंगे इसका संकेत, और सिल्वर नाइट्रेट का ए जी एन ओ थ्री तो हमने पहले ही से ही बैलेंस करके लिखा है, Z N plus two A G N O three, तो जेड एन की संख्या इधर एक है, इधर भी एक है, एन ओ थ्री है तो एन ओ थ्री है टू ए जी, तो टू ए जी हमने लिख दिया, ये इसको ऑलरेडी बैलेंस करके हमने लिख दिया है, ठीक है ना। उसी तरह टू एन ए सोडियम को जल के साथ अभिक्रिया कराया जा रहा है तो sodium hydroxide plus hydrogen gas मुक्त हो रही है, यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है। सोडियम जल के साथ अभिक्रिया हो रही है तो sodium hydroxide plus hydrogen gas मुक्त हो रही है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 21, तंत्रिका तंत्र के कार्य क्या है? तंत्रिका तंत्र के कार्य को बताना है। तो तंत्रिका तंत्र का कार्य है शरीर के विभिन्न अंगों का नियंत्रण एवं समन्वय स्थापित करना, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है मनुष्य में होने वाले लैंगिक संचारित रोगों का नाम लिखिए। यानी कि जब सेक्सुअल रिलेशनशिप के दौरान जो रोग फैलते हैं ना, उस रोग का नाम बताना है जो सेक्सुअल रिलेशनशिप के दौरान फैलने की हंड्रेड परसेंट संभावना होती है। तो देखिए ये ऑब्जेक्टिव में भी देखने को मिलता है ऐसा प्रश्न। तो लैंगिक संचारित रोग का नाम इसको याद कर लीजिएगा और आपको कभी ऑब्जेक्टिव में भी देखने को प्रश्न मिल जाए तो आप आसानी से भी उस ऑब्जेक्टिव का सही विकल्प को चुन पाएंगे। जैसे कि एड्स है, ठीक है ना, क्लेमाइडियोसिस है, जेनाइटल है, हर जेनाइटल हर्पिस बोलते हैं, जेनाइटल वार्ट्स बोलते हैं, गोनोरिया बोलते हैं, सिफिलिस बोलते हैं एवं हेपेटाइटिस बी भी बोलते हैं। ये क्या होता है ना कि सेक्सुअल रिलेशनशिप के दौरान ये क्या आते हैं, एक इंसान से दूसरे इंसान के पास ये संचरण हो जाता है, यानी ये रोग एक इंसान से दूसरे रोग, दूसरे इंसान के शरीर में ट्रांसफ़र हो जाता है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, संचारित रोग कहते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका होती है? हमारे पेट में, सभी इंसानों की पेट में क्या होती है ना, एच सी एल का निर्माण होता है, लेकिन वो एच सी एल की क्या भूमिका होती है, उसका क्या कार्य होता है, क्यों बनेगा एच सी एल? देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बहुत ही खतरनाक होता है, अगर उसको निकाल कर आप अपने चमड़े पर रखेंगे ना तो फिर चमड़ा को जला सकते हैं। तो ज़रा सोचिए कि फिर उसकी क्या भूमिका है। तो जो देखिए, तो पाचक रस यानी आमाशय में एच सी एल पाया जाता है जो निष्क्रिय पेप्सिनो, पेप्सिनोजेन एवं सक्रिय पेप्सिन नामक एंजाइम में बदल देता है और पेप्सिन भोजन के प्रोटीन एवं प्रोटीन पर कार्य का उसे पेप्टोन में बदल देता है। एच सी एल भोजन के साथ आने वाले बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है। यानी कि इसका देखिए मुख्य कार्य क्या है कि हम जो भोजन करते हैं ना उस दौरान बहुत सारे मतलब बैक्टीरिया भी चले जाते हैं पेट के अंदर, या बहुत सारे इन्फेक्शन वाली जो है ना, इन्फेक्टेड करने वाली जो है ना छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की प्रजातियां चली जाती हैं। तो सोचिए कि उस चीज़ को नष्ट कौन करेगा, ठीक है। तो उस चीज़ को नष्ट करने वाला जो एंजाइम पाया जाता है वो है एच सी एल, ठीक है ना। अब चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है लैंगिक जनन क्या है? तो जब दो विपरीत लिंग वाले जीव आपस में मिलकर के अपने ही जैसे संतान और संतति को जन्म दे तो यह प्रक्रिया लैंगिक जनन कहलाती है। अब अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न संख्या 25, सजीव के मुख्य चार लक्षण लिखिए। सजीव कोई है, सजीव होने का चार लक्षण लिखना है। तो उसके अंदर पोषण होती है, श्वसन होती है, प्रजनन होती है, वृद्धि एवं विकास होती है। तो ये चार लक्षण को ध्यान में रखिएगा, फिर बता दीजिएगा कि ये सजीव है, ठीक है।
और यहाँ अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 26, किण्वन क्या है, इसका समीकरण लिखें। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछता भी है। तो इसका उत्तर है अनॉक्सिक श्वसन का वह प्रक्रम है जो जाइमेज एंजाइम के प्रभाव में होता है तथा जिसमें ग्लूकोज के सरलीकरण के फलस्वरूप एथिल एल्कोहल एवं ऊर्जा उत्पन्न होती है, किण्वन कहलाता है। अब इसका समीकरण देख लीजिए, कुछ इस तरह है। समीकरण निम्नलिखित है। ग्लूकोज जो है ना जाइमेज की उपस्थिति में टूट करके C two H five O H plus two C O two में बदल जा रहा है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 27, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओजोन के अवक्षय का क्या कारण है, इसके हानिकारक प्रभाव को भी लिखें। यानी ओजोन के अवक्षय का कारण भी बताना है और इसका हानिकारक प्रभाव को भी बताना है। तो इसका उत्तर है, यहाँ पर इसको साइड कर दें, इसका उत्तर है कि सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन से, यहाँ पर के मैंने गलती से लिख दिया है, से होगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन से ओजोन स्तर का क्षय हो रहा है। ठीक है, किससे हो रहा है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। इसे सूर्य की घातक किरणें धरती पर सीधे पहुंचकर कैंसर जैसे रोग को उत्पन्न कर रहा है। अब जरा सोचिए कि जब ओजोन स्तर में छेद हो जाएगा, ठीक है ना, हमारे ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने से क्लोरोफ्लोरो के कारण जो है ना ओजोन का क्षय हो जाएगा, तो सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें हैं वो डायरेक्ट जो है ना धरती पर आ रहे जितने भी सजीव प्राणी है उसके ऊपर पड़ेगा और कैंसर जैसे रोग को जो है ना प्रोड्यूस करेगा और बहुत सारे जितने भी सजीव प्राणी है वो मर जाएंगे, लुप्त हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। ठीक है ना। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है 28, हार्मोन क्या है? दो पादप हार्मोन का नाम लिखिए। ठीक है ना। तो यहाँ पर उत्तर है पादपों में रसायन पदार्थों की वृद्धि होती है जिससे वे अपनी गतिविधियों को नियंत्रण और समन्वय करते हैं, इसी रसायन को पादप हार्मोन कहते हैं। यहाँ अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 29, गर्भ निरोधक युक्तियां अपनाने के क्या कारण हो सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा जनसंख्या नियंत्रण। तो देखिए सिर्फ इतना कह देने से उत्तर नहीं होगा, इसका डिफिनेशन लिखिएगा, गर्भ निरोधक युक्तियां अपनाने का मुख्य कारण है जनसंख्या नियंत्रण है। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारे जैसे बहुकोशिक जीवों में ऑक्सीजन की आवश्यकता पूरी करने में विसरण क्यों अपर्याप्त है? तो इसका उत्तर होगा बड़े आकार वाले हमारे जैसे बहुकोशिक जीवों में सभी कोशिकाएं अपने आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रह सकते हैं, अतः साधारण विसरण सभी कोशिकाओं की आवश्यकताएं की पूर्ति नहीं कर सकते हैं, इसलिए क्या है ऑक्सीजन की आवश्यकता पूरी करने के लिए विसरण अपर्याप्त है। तो यहाँ होता है आपका पूरा प्रश्न जो सब्जेक्टिव मस्ट भी आई है वो 2-3 नंबर का हमने यहाँ पर पूरा कंप्लीट करा दिया।
तो देखा ना ये वीडियो कितना जबरदस्त और महत्वपूर्ण प्रश्नों से भरा था। तो यह वीडियो एक बार नहीं बल्कि दो तीन बार देखने के बाद सभी प्रश्नों को आप अपने माइंड के अंदर सेट कर ले और सारे प्रश्नों का आंसर याद करके एनुअल एग्जाम देने के लिए जाएं, ताकि एक भी प्रश्न आपसे छूटे नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।